यीशु जी कहते हैं, अपना क्रूस उठा ले। लकड़ा का क्रूस उठा लेंगे लोग। नंगे पाँव में जाओ बोलेगा जाएँगे, है ना। चालीस दिन उपवास रहो बोलेगा तो भी लोग कर देंगे। लेकिन जो क्रूस को मैं बता रहा हूँ उसको काफ़ी लोगों को मालूम नहीं है, मुझे भी मालूम नहीं था। 1997 में मैं वो मीटिंग में जा नहीं पाया। वो मीटिंग ऑर्गेनाइज़ किया, ऑर्गेनाइज़ किया, उसके लिए मैं पैसा भी भेजा। मीटिंग में बात करने वाला प्रभु का दास सडनली सिक हो गया। समझ लो, ऐसे ऐसे वचन जाने के लिए शैतान चाहता नहीं, लेकिन प्रभु के अनुग्रह से बच गया। वापस वो मीटिंग रखा, उसमें मैं जा नहीं पाया, लेकिन उसका संदेश मैंने सुना ऑडियो कैसेट्स में। अभी भी हमारा घर पे पड़ा है। किसी के पास पुराना ज़माने का ऑडियो टेप हो <laughs> है किसी के पास? है नहीं, इंग्लिश और तमिल में है। तो ठीक है, उसका जो सारांश है, वचन है, एक मसीही जीवन में बड़े सेवक है, विश्वासी है, सबके लिए प्रतिदिन ये क्रूस, अपना क्रूस उठा करके यीशु के पीछे चलते रहना है। शुरुआत अच्छे होने से भी आपके आखिरी अच्छा होने के लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। बड़ी सेवक का भी मैं वचन सुन रहा था, वर्ल्ड रिनोन एक सेवक है, उसके मीटिंग में इतनी चंगाई होते हैं, लाखों लोग आते हैं। उसका मैं सुन रहा था, हीलिंग के बारे में संदेश था, लेकिन संदेश ज़्यादातर क्रूस के बारे में था। उसने बोला, क्रूस उठाने के लिए मैं जब से सीखा, मेरे जीवन का सारे बातचीत, चाल चलन सब बदल गए हैं। क्रूस उठाने के लिए सीखोगे आप बदल जाओगे। जितना जल्दी सीखोगे इतना आपके लिए अच्छा रहेगा। फादर, अपना फादर जी ने गाना बनाए हैं, क्रूस उठाने से भावना बदल जाएगी, धीरज रखने पर शांति मिल जाएगी, खुद को चढ़ाएँगे तो सेवा कर पाओगे, खुद मर जाए तो सुख से जी पाएँगे। देखो, ये सब क्रूस उठाओ आपको तकलीफ देने के लिए, आपको परेशान करने के लिए यीशु नहीं बोल रहे, सबको बोल रहे हैं। केवल सेवक लोगों के लिए नहीं, केवल अपने पास बारह लोगों को नहीं, सबके लिए, सबके लिए ज़रूरी है। क्रूस मतलब क्या है? ये बीमारी नहीं है और श्राप नहीं है, एक अशुद्ध आत्मा का प्रॉब्लम नहीं है, ये सबको नहीं उठाने का।